हेलो बच्चों, मैं अमीना आज फिर आपके सामने लेकर के आई हूँ GULLIVER AND THE LILLIPUTIANS का दूसरा भाग। पहले भाग में हमने देखा था किस तरह से गुलिवर समुद्री तूफान में फंस जाता है और उसका जहाज एक बड़े से चट्टान में जाकर टकरा जाता है, टूट जाता है और गुलिवर के सभी साथी समुद्र में डूबकर मर जाते हैं। लेकिन किसी तरह से गुलिवर तैर करके किनारे लिलीपुट के देश पहुँचता है, जहाँ पर लिलीपुटियंस उसे अपना दुश्मन मान रहे थे। लेकिन वो उसे विश्वास दिलाने की कोशिश करता है कि वो उसका दुश्मन नहीं है, उसे किसी भी दुश्मन ने नहीं भेजा है। फिर गुलिवर को भूख लगती है, वो उनसे खाना माँगता है, तो वो लोग बहुत सारा खाना लेकर के आते हैं। यहाँ तक कि सौ से ज़्यादा लोग उसके लिए baskets of meat and loaves of bread, baskets में भर भर के बहुत सारा मांस और ब्रेड, रोटी है ना, पाव रोटी लेकर के आते हैं और वो उसे खाता है। किस तरह से खाता है देखिए। He put three to four loaves into his mouth at a time. एक समय में तीन से चार ब्रेड के टुकड़े वो खा जा रहा था। Bread. The tiny people were surprised to see him. ये देख करके वे छोटे छोटे लोग जो है बहुत आश्चर्य हो रहे थे। नाउ अब Gulliver was to face the king but he went to sleep after eating. अब गुलिवर को जाना था राजा से मिलने के लिए, लेकिन खाना खाने के बाद उसे नींद आ गई और वो सोने के लिए चला गया। The king wanted to meet him. राजा उससे मिलना चाहता था। He said, राजा ने कहा, where is the giant enemy? वो दानव दुश्मन कहाँ है? They replied, तो लिलीपुटियंस ने रिप्लाइड किया, he is sleeping our majesty, महाराज वो सो रहा है। The king shouted, ये सुनकर के राजा चिल्लाया, ब्रिंग हिम बिफोर मी, उसे मेरे पास लेकर के आओ। The little people failed to awake him and so they made a big platform with wheels. छोटे छोटे लोग थे, वो लोग गुलिवर को उठाने में नाकामयाब रहे, इसलिए उन्होंने एक बड़ा सा प्लेटफॉर्म तैयार किया, मंच तैयार किया, जिसमें बहुत सारे चक्के लगे हुए थे, पहिए लगे हुए थे। They lifted Gulliver on to the platform, और जब वो प्लेटफॉर्म बन के तैयार हो गया तो उन्होंने गुलिवर को उस प्लेटफॉर्म के ऊपर में रखा। And hundreds of horses pulled the platform, और सौ से लगभग सौ घोड़े उस प्लेटफॉर्म को खींच रहे थे। तो सोचिए बच्चों, वो कितना बड़ा मंच होगा। The king told his men to make a big bed. तो राजा ने अपने लोगों से कहा, एक बड़ा सा बिस्तर तैयार करो।
They took six hundred beds and joined them together. तो वे लोग 600 600 बेड्स को लाए और एक साथ उसे जोड़ दिया। इस तरह से एक बड़ा सा बेड, बड़ा सा मंच तैयार हो गया। He was provided with bed and dress. वहाँ पर लिलीपुटियंस कंट्री में GULLIVER को बेड और ड्रेस भी दिया गया, कुछ कपड़े भी दिए गए। एज द डेज पास्ड, जैसे जैसे दिन बीतते गए, the little people found him harmless. छोटे लोग GULLIVER को हार्मलेस पाया उन्होंने, यानी कि उन्होंने देखा कि GULLIVER उनको कुछ नुकसान नहीं पहुंचा रहा है। वंस, एक बार, एन एनिमी कंट्री, एक लिलीपुटियंस का दुश्मन देश, अटैक्ड द लिलीपुटियंस, उन्होंने लिलीपुटियंस पर हमला किया। GULLIVER helped them against their enemies. GULLIVER ने लिलीपुटियंस का मदद किया उनके दुश्मनों को हराने के लिए। The king praised him and said, तो ये देख करके राजा बहुत खुश हुए और उसका तारीफ करते हुए कहा उन्होंने, O my dear friend GULLIVER, ओ मेरे प्यारे दोस्त GULLIVER, ask what do you want as reward, मांगो तोहफे के रूप में तुम क्या मांगते हो। GULLIVER ने कहा, O my lord, I wish to leave Lilliput and go back home. तो अब GULLIVER ने कहा कि हे महाराज, हे स्वामी, मैं चाहता हूँ कि मैं अपने घर जाऊँ, मैं यहाँ इस लिलीपुट देश से मैं जाना चाहता हूँ। The king granted him permission. राजा ने GULLIVER को अपने घर जाने की इजाज़त दे दी। फॉर्चुनेटली, किस्मत से, he found a boat floating near the sea shore. किस्मत से GULLIVER को नदी, समुद्र के किनारे ही एक बोट दिखा तैरता हुआ। He raised his hand to catch the crew man's attention. तो फिर उस नाव पर बैठे हुए लोगों का ध्यान खींचने के लिए GULLIVER ने अपने हाथों को हिलाया ताकि वो लोग उसे देख पाए। The boat came to him. तो फिर इस तरह से बोट GULLIVER के सामने आया। And the king and the Lilliputians became emotional. तो चूंकि अब GULLIVER लिलीपुटियंस को छोड़ करके जा रहा था तो वे लोग भावुक हो गए, बहुत ही इमोशनल हो गए। They hugged and shed shed tears. तो विदाई के समय वो लोग एक दूसरे से गले मिले और उन्होंने आँसू भी बहाए। क्यों? क्योंकि वो लोगों को एक दूसरे का कंपनी, एक दूसरे का साथ अभी अच्छा लग रहा था, इसलिए वो लोग रोए। इवेंचुअली इस तरह से they bade farewell to him. इस तरह से लिलीपुटियंस ने GULLIVER को अपने देश से विदा कर दिया। इन this way, इस तरह से he went back to England. इस तरह से वो अपने देश इंग्लैंड पहुँच गया। तो बच्चों, यहाँ तक था हम लोगों का GULLIVER AND THE LILLIPUTIANS का कहानी। इसके आगे के भाग में हम देखेंगे इसका क्वेश्चन एंड आंसर। ओके बच्चों।